नमस्ते। पेट खाना है तो पेट चाहिए, और पेट के लिए ही तो खाते हैं, पेट के लिए ही तो कमाते हैं। लेकिन इतना सारा खा जाते हैं, भूख है क्या? अपचन हो गया तो एक बात ध्यान रखिए कि जंत बन जाएंगे। जंत, पेट में कृमि होना, इस पर आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बच्चों को ही कृमि होते हैं, ऐसे लोग बहुत सारे समझते हैं। ऐसा नहीं है, बड़े व्यक्तियों को भी होते हैं। हमारा ये ट्रॉपिकल जो हवा है, यहाँ की कंट्री है इस वजह से है, तो इसमें क्या होता है कि कृमि बनते ही है और इधर उधर हम लोग हाथ लगाते हैं, पानी कैसा पीते हैं, तो कृमि बन जाते हैं। बड़ों, बड़े हो या बच्चे हो, सभी को इसका इलाज बीच-बीच में करने, करते ही रहना चाहिए। और जब लक्षण दिखे तो, तो इलाज करना ही है। कहते हैं अजीर्णात कृमि संभवः, अजीर्ण से ही कृमि का संभव होता है। और ऐसा कहा जाता है कि अन्न जो है वो चबा चबा के ठीक तरह से न खाया हो, वो हजम न हुआ हो और अजीर्ण हुआ हो, तो पेट में कृमि हो ही जाते हैं। अब ये indigestion होने के बावजूद खाना, ये तो टालना ही चाहिए। जब क्या होता है, कभी मिठाइयाँ या ऐसे व्यंजन आते हैं, बटाटा वड़ा हो गया, कोई, अ, पकोड़े बन गए, तो ज़्यादा ही खा लेते हैं लोग और वो देखते नहीं कि इतनी भूख अंदर है या नहीं। फिर दिन में सोते हैं, व्यायाम तो करते नहीं, चलना नहीं कर, चलते नहीं, और रात को जागरण भी करते हैं, टीवी देखते हैं या ऐसे अपना काम करते रहते हैं। विद्यार्थियों को भी रात को काम करना पड़ता है। मैं कायम कहता रहता हूँ, ये मुझे पसंद नहीं है, कहीं ये सिस्टम बदलो कि विद्यार्थियों को इतना ही होमवर्क देना और समय देना। टीचर को तो मालूम है ना कि इतना काम करने के लिए कितना समय लगेगा, तो इतना ही देना कि विद्यार्थियों को जागना ना पड़े। इस उम्र में यदि शरीर की हानि हो गई और ये आदतें गिर गई, जैसे कृमि बनना वगैरह, तो फिर बाद में तकलीफ। अब इसके लक्षण क्या है? तो पहले तो लक्षण है कि भूख न लगना और थकान थकान थकान, और ऐसे मलूल बच्चा बेचारा ऐसे बैठा रहता है, बड़ा आदमी भी ऐसे ये नहीं जाता मैं बाहर, पाँव में ताकत नहीं है, ऐसे सब चलता रहता है। और दूसरा एक लक्षण क्या है कि बार-बार जुलाब भी बन हो जाते हैं और गुदा में खुजली आना शुरू हो जाता है, और इसके साथ-साथ चेहरे पर जो है वो सफ़ेद छोटे-छोटे धब्बे यहाँ गाल पर वो दिखने लगते हैं। तो ये सब होगा तो लक्षण आ गए तो समझना कि पेट में कृमि हुए हैं। और कृमि की विशेषता ऐसी है ना कि एक बार कृमि हुए हैं तो बार-बार भी होते रहते हैं फिर। इसलिए मैं तो सबको कहता हूँ कि बच्चों को हर तीन महीने में छः या छः महीने में कम से कम वो देना ही दवा। और कृमि को निकालना, कृमि को निकालना एक काम है, कृमि बार-बार न होए इसलिए काम है, ऐसे सब करना है हमें। कृमि खा जाते पूरे शरीर को, ऐसे ताकत ही हमारी खा जाते, अन्न में से जो महत्व की चीज़ है वो कृमि खा जाते हैं। तो Ayurveda में कृमि का इलाज अच्छा बताया हुआ है। और इसमें पहले क्या है कि कृमि को निकालो पहले, तो इसके लिए अभी एक आ-, आसान इलाज है कि सुबह सुबह है वो पेट खाली है तो खाली पेट में, और शाम को पाँच छः बजे फिर एक बार पेट खाली हो जाता है, इसलिए तो हम सात आठ बजे खाते हैं ना। तो आधा चम्मच ये जो वावडिंग है वो वावडिंग आधा चम्मच ले लीजिए, उसका चूर्ण लेना है, ये यहाँ रखा है। और इसके अंदर वो ये शहद जो है वो मिला के सात दिन के लिए खाते रहना है। तो ये सुबह लेना खाली पेट और शाम को भी खाली पेट लेना। और उसके बाद रात, रात में एक चम्मच त्रिफला, ये त्रिफला चूर्ण है वो मिलता है, ये संतुलन का है, एकदम अच्छा है, ये भी ले सकते हैं, बाहर का भी ले सकते हैं। तो ये त्रिफला चूर्ण ले लीजिए एक चम्मच, और दो चम्मच जो है वो एरंडी जो होती है ना, एरंड, उसके तेल है, कैस्टर ऑयल है, तो ये मिलाकर ये आप ले लीजिए, तो इससे थोड़ी पेट साफ हो जाएगा और जंत जो है वो निकल जाएंगे। छोटा बच्चा होगा तो क्या करना है कि आधा डोज कर लेना है, तो इसके लिए आधा चम्मच ही लीजिए वावड़ी की पाउडर और एक चम्मच ही लीजिए कैस्टर ऑयल, एरंड का तेल, और ये देना। और ये भी उसको ज़रा ज़्यादा पड़ता है, और ये बच्चे कभी कभी तकलीफ़ करते हैं कि ये नहीं चाहिए, तो उनके लिए ये मुनक्का जो है वो मुनक्का है वो उसकी, उसका थोड़े मुनक्का लेना एक आठ दस, और उसको भिगो के रखना चार पाँच घंटे, और बाद में उसको मसल के उसके पानी निकालना, बाकी छान के वो पानी पी जाना है। अभी दूसरा एक इलाज बताता हूँ, यह है खुरासनी अजवाइन। एक हमारे किचन का रहता है और ये है खुरासनी। और एक चम्मच ये अजवाइन की चूर्ण लेना, ऐसे ये पाउडर बताई है, और इसके अंदर दो तीन चिपटी ऐसे चुटकी सेंधव डाल देना, और एक चम्मच ये जो है वो गुड़, ये गुड़ एक चम्मच डाल देना। ये मिलाकर सुबह खाली पेट ले लेना है। तो ये लेने से कृमि सब मर जाते हैं और पेट से बाहर निकल आते हैं। और कायम अभी लक्षण आए हुए हैं तो पंद्रह दिन के बाद रिपीट करना, और नहीं तो तीन महीने छोड़कर, और ठीक जो बच्चा है और उसको लक्षण कुछ नहीं खाता पीता है तो छः महीने में एक बार ये सब विधि, एक कोई भी इसमें से एक विधि करना। वारंवार होने की किसी को जो प्रवृत्ति रहती है वो नष्ट करने के लिए भी एक इलाज है। और एक बार वो इलाज कर लिया तो क्या होगा, कृमि एक बार सब मर के निकल गए, वो पेट साफ हो गया, फिर वारंवार ना उसका भी इलाज हो गया, तो फिर कभी बहुत देर तक ये फिर बनेगा नहीं जब तक कोई गलत खाना नहीं खाया। तो वारंवार जिसको आदत है उसके लिए एक इलाज है वो बताएंगे, और साथ साथ में क्या खाना क्या नहीं खाना वो भी अगली बार बताएंगे।